हेलो फ्रेंट्स स्वागत है आप सभी का मेरे और एगने व्लोग पर वैसे थमनेलो टाइडल देखके आपको पता चली गया होगा कि आज का व्लोग क्या है जी हाँ दोस्तों आज हम आये हैं गौहार्टी से 14 किलोमेटर्स दूर गौहार्टी और हाजो रोट में एक पार्क है और ये पार्क असाम के हिस्ट्री में काफ़ी एहमियत रखता है जी हाँ फ्रेंट्स ये है सराइगाड वार मेमोरियल पार्क तो फ्रेंस यह पर्क आसाम में 2007 में इन्योगरेट किया था तब का सीम आसाम के श्री तरून गोगई जी ने यह परक आसाम के हिस्ट्री में काफ़े इंपोर्णेस रखता है फ्रेंस आये इस पार्क के डिटेल्स में आपको बताता हूं एक्चली यह पर क्या है और किसके मेम वेल फ्रेंस बैटल अप सराइगार तो आपने सुना होगा यह वार आहोम डाइस्टी और मुगल डाइस्टी के बीच हुआ था और यह परक आहोम सेनापोती जो लचीत बरफुकॉन थे उनके नाम पर बनाया गया है लचीत बरफुकॉन को भारत के सबसे काबिल सेनापोत जाता है और यह आहोम और मुगल के बीच में जो वार वा था वो इंडियान नैबल वार का एक एक्सेप्शनल वार माना जाता है मुगल जब आसाम कंकेर करने के लिए तब लचीत बरफुकॉन चाहते था कि मुगल पानी के रस्ते आए लेकिन लचीत बरफुकॉन को पता था कि मुगल इसी रास्ते आएंगे गौहाटी को अटेक करने के लिए तब उन्होंने एक प्लान अपने था मुगलों को रोकने के लिए उन्होंने अपने मामा को आधेश दिया था कि यहां मुगलों को रोकने के लिए उनके रास्ते पर पत्थर बिचाना है और मुगलों को रोकना है तागे मुगल मजबूर होके आपने रास्ता नदी की ओर ले जाए जो कि लचित बरफुकन चाहते थे लेकिन लचित बरफुकन के बेचेनी बरगे और आधी रात को अपने मामा को सौफे के काम देखने के लिए आगे और आके देखा मामा सो रहे थे और जो काम दिया वह अभी भी पूरा नहीं हुआ यह देखके लचित बरफुकन बोखला गए और गुस्ते से आग बबुला हो गए मामा के इस लापरवाई के करन लचित बरफुकन ने अपने मामा के सर धर से अलग कर दिया और कहा देश से बड़ा मामा नहीं है जो हम कहते हैं देख वेल फ्रेंस असाम एक ऐसे जागा है जहां मुगलों को 17 टाइम्स हार खाना पड़ा क्योंकि आसाम के जो कमंडर इंची पे लचित बोरफुकन वह काफी स्मार्ट थे वार के मामले में और टेक्निक्स के मामले में अब सुना ही होगा एक बैटल हुआ यहां हम और मुगल के बीच तो इसी जो प्लेस है यह मेरे पीचे देख सकते हैं बहुत पत्तर है मतलब यह पूरा यह एरिया पूरा पत्तर से ठाखा हुआ था आज अभी इसको बीच पे अभी करकर आस्ता बनाया गया है तो जब अब यहां पर रोका यह वर 1671 एडी में हुआ था और मेरे समने जो आप नदे देख रहे है वह ब्रमनमतर नदी है और इसी नदी के ऊपर वह वार हुआ था जहां आहों ने वार को जीता वीडियो को हम करते ही पर एंड कफी अच्छा लगा इस चीज को जानके मतलब हम लो आप लोग प्लिस हमरे चैनल को सब्सक्राइब करियेगा जो लोग नहीं आये हैं हमरे चैनल पर और प्लिस लाइक, सेर और सब्सक्राइब करियेगा तो बाइबाइ क्या उद्यान है यह यह है फरजगाट जो तो मोगल ने आशाम को आखरमन किया था तब लासीद घर्फुगन ने यह लगकर यहाँ घता दिमने भुलक किया था यह है यह उद्दन हाई यहां और यहां एक बात है यह जो क्या है है कि एक पार जब इस डूप्ध मैं ट्यवाल वना था एशा यह मोगल यह अर्वार्पुथ्रों नोधिका उस तर दाने नहीं शब्रे कर इसलेवरे भ्रशा दीया यह तो यह कह्ता दिया था तो मामा काम के गभी ती किया, तो जैसे बजिए उसको मामा को कतल गया था, यहाँ, यही जगा है. देखोत कोई मोमा ये डांगों नहों है? अर वह बोला था, ममा के जो नहीं किया तो देश के लिया ममा बरा नहीं है देख़ देख़ के इंड़नों है नहीं है तो फ्रेंज अबने सुन होगा नैसली एक्स्प्लेंग किया मेरे देख़ इन लोह ने और तब से एक सुलोगन बहुत ही कॉमोन है आप आप बार बार कहते हैं, देखोत को मुमाय डाउन है, मतलब देश से बरा मामा नहीं है, और यह मैं आपको देख जो बीच में जो इस रास्ता देख रहे हैं, यह तब क्या हुआ था? अपत्थर था, तो अभी इसको काट के बीच में से रास्ता बनाया गया है, जब अपत्रा और रिवर से